नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की ताज़ा बड़ी खबर आ रही है भारत और न्यूजीलैंड के दूसरे टेस्ट मैच को लेकर। आज दूसरे टेस्ट मैच का पहला दिन खेला गया है और पहले दिन मयंक अग्रवाल के द्वारा एक शतकीय पारी खेल के बहुत ही शानदार बल्लेबाजी की गई। पहले दिन भारतीय टीम ने 70 ओवर खेलते हुए चार विकेट के नुकसान पर 221 रन बना लिए। इस वीडियो में दोस्तों आपको पूरी जानकारी देंगे, तो उससे पहले दोस्तों आपसे छोटा सा निवेदन है कि आप एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर ले, क्योंकि दोस्तों लाइक और शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। मयंक अग्रवाल ने दो सौ छियालीस गेंदों का सामना करते हुए चौदह चौके और चार छक्कों की सहायता से 120 रन बनाकर पहले दिन नाबाद रहे, जबकि रिद्धिमान साहा ने भी तिरपन गेंदों का सामना करते हुए तीन चौके और एक छक्के की सहायता से पच्चीस रन बनाकर नाबाद हैं। भारतीय टीम की ओपनिंग मयंक अग्रवाल और शुभमन गिल करते हैं और दोनों के द्वारा एक अच्छी बल्लेबाजी की जाती है, लेकिन शुभमन गिल चौवालीस रन बनाकर आउट हो जाते हैं। उस समय भारतीय टीम का स्कोर अस्सी रन होता है। उसके बाद चेतेश्वर पुजारा बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरते हैं। पांच गेंदों का सामना करते हुए जीरो रन बनाकर आउट हो जाते हैं और यहाँ से भारतीय टीम पर दबाव बनना शुरू हो जाता है। चेतेश्वर पुजारा के बाद विराट कोहली मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं। विराट कोहली ने चार गेंदों का सामना किया और अपना खाता भी नहीं खोला और आउट हो गए। उस समय भारतीय टीम का स्कोर अस्सी रन होता है। लगातार तीन विकेट गिरने से भारतीय टीम पर दबाव बन जाता है। उसके बाद श्रेयस अय्यर और मयंक अग्रवाल पारी को संभालते हैं और दोनों खिलाड़ी अस्सी रनों की साझेदारी करते हैं। इस प्रकार भारतीय टीम चौथे विकेट के नुकसान पर 160 रन बना लेती है। रिद्धिमान साहा और मयंक अग्रवाल ने एक सौ चौंतीस गेंदों का सामना करते हुए इकसठ रनों की साझेदारी कर ली है। तो भारतीय टीम पहले दिन एक मजबूत स्थिति में नजर आ रही है। भारतीय टीम पहली पारी में कम से कम 370 रनों की बढ़त बनाना चाहती है। अब दूसरे दिन देखना होगा कि रिद्धिमान साहा और मयंक अग्रवाल अपनी पारी को कहां तक लेकर जाते हैं। न्यूजीलैंड की गेंदबाजी की बात करें तो टीम साउदी ने 15 ओवर करते हुए उनतीस रन दिए, लेकिन उनको कोई विकेट नहीं मिली। काइल जेमिसन ने 9 ओवर करते हुए 30 रन दिए। अजाज पटेल ने उनतीस ओवर करते हुए तिहत्तर रन देकर चार विकेट हासिल किए। अजाज पटेल के द्वारा एक बार फिर कमाल की गेंदबाजी की गई है।